हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि अब जब भी आप यहाँ पे Chrome ब्राउज़र में कुछ भी सर्च करते हैं तो यहाँ पे Error शो होता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं।
You're a superhero.
तो यहाँ से इस Error को रिजॉल्व करने के लिए आप यहाँ से पहले देख सकते हैं, जैसे मैंने यहाँ पे कुछ भी सर्च किया, करने के बाद यहाँ पे आपको एक Error शो होके आता है, can not reach site and यहाँ पे लिखा हुआ है DNS probe finished bad config. तो इसको यहाँ पे सॉल्व करने के लिए आपको यहाँ पे ओपन कर लेना है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा नेटवर्क सेटिंग। नेटवर्क सेटिंग पे आने के बाद आपको यहाँ पे आ जाना है ईथरनेट, इस पर क्लिक करेंगे। जैसे यहाँ पे आपको क्लिक करना है, यहाँ पे लिख देगा चेंज एडॉप्टर ऑप्शन, इस पर आपको क्लिक करना है और यहाँ पे लिखा है आपको ईथरनेट, इस पर डबल क्लिक करेंगे। और डबल क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको मिल जाएगा इंटरनेट प्रोटोकॉल, यहाँ पे I P V four, तो इस पर आपको डबल क्लिक करना है। जैसे आप यहाँ से डबल क्लिक करते हैं तो अगर आपका यहाँ पे टिक टिक लगा हुआ है तो आपको यहाँ पे जस्ट ऊपर टिक कर देना है। और टिक करने के बाद यहाँ पे ऐसे आपका टिक लगा रहता है बाय डिफ़ॉल्ट, तो इसको आपको नीचे कर देना है टिक। और यहाँ पे आपको इंटर कर देना है eight dot eight dot eight dot, ठीक है, एट यहाँ पे भी इंटर कर देंगे, यहाँ पे भी इंटर कर देते हैं एट, और यहाँ पे भी एट इंटर कर देते हैं। और इसके बाद जस्ट यहाँ से ओके पे क्लिक कर देते हैं, ओके, इसको आप यहाँ से कट कर देंगे। तो ये हमारी सेटिंग कंप्लीट हुई। और इसके बाद से अब हम इसे फिर से एक बार सर्च करते हैं, रिफ्रेश करते हैं इसको। तो अब देख सकते हैं जैसे मैंने इसको रिफ्रेश किया, यहाँ से ओपन हो गया साइट, तो कोई भी साइट अब यहाँ से ओपन हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस तरह से बहुत ईजी तरीके से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर लेंगे। तो आप देख सकते हैं कि मैंने अपने वेबसाइट को यहाँ से ओपन किया है और ओपन कर लेने के बाद यहाँ पे आपको जैसे यहाँ पे क्लिक here का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से यूट्यूब है तो यूट्यूब यहाँ से ओपन हो जाता है अच्छे तरीके से, कोई प्रॉब्लम नहीं आती है। तो यहाँ से आपको सारे प्रॉब्लम को रिजॉल्व हो जाएगा। लाइक मैंने यहाँ पे क्लिक here पे क्लिक किया और यहाँ से इसको ओपन किया, यहाँ पे वेबसाइट को, वेबसाइट पे ओपन करने के बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे अगर आपको किसी टाइप का कोई वेबसाइट वगैरह बनवाना हो तो आप यहाँ से बना सकते हैं। FIVERR पे मैंने अकाउंट क्रिएट किया हुआ है, आप वहाँ पे इसको मैसेज कर सकते हैं हमें। आपको यहाँ पे मिल जाता है बहुत सारे अच्छे अच्छे यहाँ पे गिफ्ट गिग्स आपसे रिलेटेड मिल जाता है, आप यहाँ से देख सकते हैं। और जो भी आप क्रिएट करवाना चाहते हैं आप क्रिएट भी करवा सकते हैं। तो ये तरह आप प्रॉब्लम का सॉल्यूशन यहाँ से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं अपने Chrome ब्राउज़र या फिर मोजिला फायरफॉक्स, कोई भी आपको प्रॉब्लम आती है तो इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर लेंगे। वीडियो यूजफुल रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.